बिहार में बच्चा चोरी के आरोप में पिटाई का मामला थमता नजर नहीं आ रहा। ताजा मामला Begusrai के लाखों ओपी के खातोपुर की है, जहां बच्चा चोरी के आरोप में एक विक्षिप्त महिला की लोगों ने जमकर पिटाई कर दी। आपको बता दें कि अर्ध विक्षिप्त महिला खातोपुर चौक पर खड़ी थी, तभी लोगों ने बच्चा चोरी का आरोप लगाकर उसे घेर लिया और उसकी पिटाई शुरू कर दी। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह से एक महिला की भीड़ के द्वारा जमकर पिटाई की जा रही है। इतना ही नहीं, लोगों का आरोप है कि ये महिला नहीं एक युवक है और इसकी जांच के लिए महिला को अर्धनग्न तक कर दिया गया। इस घटना की सूचना मिलते ही पुलिस तुरंत मौके पर पहुंची और भीड़ से महिला को बचाकर थाने ले गई।
मॉब लिंचिंग की घटना नहीं है, ये मॉब लिंचिंग होते होते रह गया। पुलिस की तत्परता से एक बड़ी घटना टल गई। एक विक्षिप्त किस्म की महिला है जिसको कि लोगों ने बच्चा चोरी के आरोप में खातोपुर चौक पर रोक कर रखा था और उसके साथ मारपीट का प्रयास कर रहा था। ये भनक लगा, उसमें कोई सज्जन आदमी रहे होंगे जिन्होंने कि ये स्थिति को भांपते हुए उन्होंने थाना को सूचना दे दिया। थाना में उस समय बल भी नहीं था, गाड़ी गश्ती में निकला हुआ था, लेकिन बावजूद इसके चूँकि गाड़ी कहाँ है और गाड़ी के इंतजार में रहेंगे तो उनको थाना प्रभारी को जो भी मिला वहाँ चार चौकीदार के साथ में जैसे तैसे सूचना मिलते ही वो पहुंचे हैं और उस औरत को अपने कस्टडी में वो ले लिए। तो ये इस प्रकार से एक बड़ी घटना होते होते टल गई। थानाध्यक्ष से हमारी बातें हुई, उस औरत को एक खरोंच तक नहीं आया है। अभी उससे पूछताछ और उसके साथ मारपीट का लोग मूड बना ही रहे थे।
बता दें कि Begusrai में लगातार बच्चा चोरी के शक में लोगों की पिटाई की जा रही है, जो पुलिस व्यवस्था की पोल खोल रही है। यहाँ यह बताना जरूरी है कि Begusrai में अभी तक एक भी बच्चा चोरी का मामला दर्ज नहीं हुआ है, लेकिन लोग बच्चा चोरी के शक में हिंसक होते जा रहे हैं और विक्षिप्त लोगों की लगातार पिटाई कर रहे हैं। इस तरह की घटना ना घटे और इसकी रोकथाम कैसे हो, इसके लिए जिला प्रशासन द्वारा न तो कोई जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है और न ही भीड़ तंत्र पर कोई कार्रवाई की जा रही है ताकि मॉब लिंचिंग की घटनाएं रुक सके। Punjab Kesari टीवी के लिए Begusrai से संतोष श्रीवास्तव की रिपोर्ट।